गर्मियों में मिल जाए ठंडी ठंडी आमरस। यहाँ गाइस ये इतना टेस्टी मार्केट से भी अच्छा ये मैंने बनाया है आमरस, बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा और दो आम से। आप इसको पूड़ी से भी खाइए या फिर वैसे ठंडी ठंडी इसको सर्व करिए। तो मैं ये झटपट बनाने वाली हूँ सिर्फ पाँच मिनट में, और चलिए बनाते हैं।
तो यहाँ पे मैंने लिए हैं दो आम और ये आम बाहर से एकदम पीले पीले और ये कम से कम दो दो सौ ग्राम के आम होंगे और इसमें बहुत गाढ़ा गाढ़ा ये बन के आम रस रेडी होगा। और अभी मार्केट में बढ़िया बढ़िया आम आ रहे हैं, बट ये वैसे खाने लायक नहीं है। इसका आम रस बना सकते हो, आम का जूस पतला करके बना सकते हो और बढ़िया ठंडी ठंडी चिड़ चिड़ बच्चे और बड़े इंजॉय कर सकते हैं। तो जैसे कि अब गर्मियाँ आ चुकी हैं और डेली आप ये ज़रूर पिए और बच्चों को पिलाएं, बहुत हेल्दी है। तो देखिए मैंने आम को इसको छीलने से छील लिया है
और ये आम इतना टाइट है कि इसको छीलने से छील लो, पतले पतले छिलके इसके उतार सकते हैं। और इसके बाद इसको इस तरह से चाकू से चौकोर में और लंबाई में कट कर ले, ताकि ये पीसने में इसका जो है बढ़िया जो है पल्प बने और ये इसमें थक्के थक्के ना रहे। तो इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में इसको कट कर ले। और मेरा तो मन कर रहा है बस अभी ऐसे खा जाऊं। हमारे यहाँ, हम तो गांव में रहते हैं तो हमारे यहाँ आम बहुत होता है, कलमी आम, देसी आम, उसका तो मज़ा ही कुछ था। हम लोग बाल्टी में भर भर के आम खाते थे, बहुत मज़ा आता था। तो चलिए देखिए यहाँ बातों बातों में मैंने सारा आम जो है कट कर लिया है छोटा छोटा। तो यहाँ पे मैंने लिया है जार, अब इसको हम पीस लेते हैं। तो इस तरह से जो है मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं ताकि ये अच्छे से पिस जाए, बिल्कुल भी इसमें लम्स ना रहे। और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच चीनी, क्योंकि अभी ये ना बहुत खट्टे हैं तो इसमें चीनी डालना तो बनता है। हमारे यहाँ के जो आम थे ना उसमें चीनी बिल्कुल भी नहीं डलता था, देसी आम हो या कलमी आम। वैसे हम लोग आम जो है रस बनाते थे गाढ़ी गाढ़ी और पूड़ी के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ सर्व करते थे। लेकिन अभी ये जो आम मिल रहे हैं ना बहुत अभी थोड़ा खट्टे हैं क्योंकि ये बाहर के आम हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे आइस क्यूब लिया है, कम से कम दस बारह छोटे छोटे, और इसको हम डाल के मिक्स करके पीस लेंगे। तो ये देखिए बढ़िया सा फाइन सा ये पेस्ट बन गया है। इसमें पहले से दूध ना डालें, ना दूध डालें ना पानी, नहीं तो ये ना इसमें जो है बड़े बड़े पल्प रह जाते हैं और अच्छे से पिसते नहीं हैं। तो देखिए मैंने पीस लिया है और यहाँ पे अब हम डालेंगे लास्ट में एक कप ठंडा दूध, एकदम चिल्ड दूध, क्योंकि हम आम रस पीने जा रहे हैं ना तो चिल्ड चिल्ड अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे मैंने ठंडा दूध डाला है और बस इसको हम चम्मच से बढ़िया से मैश कर लेंगे ताकि दूध अच्छे से इसमें मैश हो जाए। और बस ये गाढ़ी गाढ़ी आपकी सिर्फ तीन मिनट में आम रस बनके रेडी हो गया है। और आप चाहे तो इसको पतला भी कर सकते हो।
बट ये गाढ़ी गाढ़ी ही अच्छी लगती है। और एकदम मैंने मार्केट जैसे ही आम पना बनाया है, सॉरी आम रस। <laughs> और बनाएंगे आम पना की भी वीडियो डालेंगे, आम पना भी हम लोग बहुत पिए हैं, वो भी देसी स्टाइल से हम बनाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे तीन ग्लास लिए हैं, इसको हम सारे जो है आम रस को निकाल लेंगे। तो इस तरह से गाढ़ा गाढ़ा बहुत टेस्टी लगता है। आप चाहे तो इसका आइसक्रीम भी जमा सकते हो या फिर जो है इसको इस तरह से जमा के बच्चों को दे सकते हैं, बच्चे खाएंगे भी बड़े भी खाएंगे। यहाँ पे हमने लास्ट में नारियल का बुरादा डाल दिया है, थोड़ी सी जो है वो बादाम मैंने कट करके डाल दिया है। आप चाहे तो इसमें किशमिश, टूटी फूटी और जो है स्ट्रॉबेरी, बहुत सारी चीज़ें इसमें डाल सकते हैं ताकि ये बढ़िया ठंडा ठंडा चिल्ड ये बहुत टेस्टी लगे। तो जितने भी ड्राई फ्रूट्स हो आपके पास डाल दीजिए। और देखिए मैंने यहाँ पे इसको हम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिए हैं ताकि ये बढ़िया ठंडा ठंडा हो जाए, क्योंकि ठंडा ठंडा ही अच्छा लगता है। और इसके बाद हम आधे घंटे बाद ये देखिए बढ़िया सा सेट हो गया है। और बस इसको चम्मच से इंजॉय करिए, ठंडी ठंडी आपकी आम रस बनके रेडी हो गया है। और इसको आप मोल्ड में जमा दीजिए, बढ़िया सी आपकी जो है मैंगो आइसक्रीम बनके भी रेडी हो जाएगी। उम्मीद करती हूँ कि ये आम रस आपको बहुत अच्छी लगी होगी। मात्र तीन मिनट में मैंने बनाया है और इसको पूड़ी से भी इंजॉय कर सकते हैं या फिर ऐसे इंजॉय कर सकते हैं, या आपके घर में मेहमान आए तो इस तरह से बना के दे सकते हो, बहुत टेस्टी बनता है।